हेलो स्टुडेंट वेलकम तो माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप पे तो स्टुडेंट आज हम डिसकस करेंगे क्लास नाइन में चप्र टू के इंपोर्टन कोशन तो कोशन नमर बन जरो त्री यहां पे नोट कर दिया गया है बोला गया A plus B plus C square plus A minus B plus C square plus A plus B minus C square बताओ किसके equal होगा ठेक है तो इसमें हमें तीनों के formula अपन करने पढ़ेंगे तो पहले में formula कोई सा open हैा we formula लिएक इता हूं formula लगेगा है यहां पे x plus y plus z का square, formula होगता है x square y square z square plus 2xy plus 2yz plus 2zx यह formula है ठेक है और यह formula इन तीनों के अंदर open हमें करना होगा ठेक है याद रखना जो minus वाला content है minus वाला variable है उसे bracket में रख लेना ठेक है पहले इसको open करेंगे यह तो देखो plus का है तो इसमें तो कोई problem आएगी नहीं a square b square c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca इसमें कोई problem थी नहीं थी ठेक है इसको open करेंगे तो ध्यार रखना बी को minus का लेके चलना है यानि की a का square b को किसमें लेंगे minus में b का square c का square ठेक है plus में 2ab a तो a रहेगा पर b की ज़िए क्या लेना है minus का plus 2bc b minus का c plus का ठेक है फिर plus में 2ca c ले लिया और a ले लिया ठेक इसको open करेंगे फिर a square b square इस बाद c किसका हैगा minus का ठेक है फिर 2ab plus 2bc c किसका हैगा minus का plus में 2ca c minus का और a वैसे ही positive का जायागा इससे अगला part हमारा solution का ठेक है a square का a square b square c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca a square minus b को minus b से गुना करेंगे plus b square c square देखो plus minus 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 का 2ab plus minus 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 का 2bc 2ca plus a square फिर b square c square को c square से गुना करेंगे plus c square plus 2ab plus minus minus 2bc इसको से गुना करें minus का 2ca अब देखना ये है कौन कोर cancel हो रहा है ठेक है देखो जरा minus का 2ab plus का 2ab minus का 2bc plus का 2bc ठेक है and plus का 2ca minus का 2ca ठेक है देखो 1a square 1a square कितना हुआ 2a square 1b square 1b square 2b square 1c square 1c square कितना हुआ 2c square ठेक है sorry a square a square and a square 3 हों गए आप है गलती से नीचे वाला छोड़ गया b square b square and b square 3b square इसी दरे c square c square and c square 3c square ठेक है and यहाँ पर कौन बचा था plus का 2ca plus का 2ab minus का 2bc इन तीनों में से देखो 3 common आ रहा है तो a square b square c square इन तीनों में से 2 common आ रहा है 2ca, 2ab, 2bc ठेक है और student इसी के साथ मेरा question number 103 यहाँ पर complete होता है अब हम डिसकस करें के question number 104 तो पहले question number 104 को मैं आ पर note कर दिता हूँ ठेक है तो question number 104 मैंने आ पर note कर दिया गया बोला गया factorize a की power 12, y की power 4 a की power 4, y की power 12 इसलिए factor करो ठेक है देखो दोनों में से जो चीज common निकल सकती है उसे common निकालेंगी बट यहां पर बारा थे, बारा में से चार बहर आगए, अंदर कितने बचे? आट बचे, कितने बचे? आट, तो बहर जो लिखा हुआ, देखो मैं A और Y, दोनों की पावर 4 है, इसे बार मैंने एक अठा कर लिख दिया, इस 8 को मैंने लिख दिया, 4 की पावर 2 और इस 8 को मैंने लिख दिया y के उपर 4 की पावर 2 ठीक है? 4 to the 8, 4 to the 8 हो गया अब इसके लिए formula यूज होगा a square minus b square जिसे हम एक बार positive में और एक बार negative में open कर देंगे, ठीक है? दोनों पे 4 है इनको ठीक ठीकरे बाहा लगा देंगे a y की पावर 4 अब इन्हें क्या करेंगे? एक बार positive में a की पावर 4 plus y की पावर 4 positive में उपन कर दिया एक बार negative में a की पावर 4 minus में y की पावर 4 कर दिया फिर दुबारा से ये solution हो रहा है इसका फिर factor हो रहे है इसके factor नहीं हो सकते ये asities आ जायागा इसके factor हो रहे है इस 4 को हम क्या लिखेंगे? a square का square and y की पावर 4 को क्या लिख देंगे? y की square की square ठीक है? अब दुबार S-S में यही formula लग जायागा कि a square minus b square एक बार plus में और एक बार फिर minus में ठीक है? a की power 4 y की power 4 हाँ इसको दुबार S-S लिखना पड़ेगा यहनि a square plus y square एक बार plus में और a square minus y square एक बार plus में एक बार minus में फिर दुबार S-S के factor हो रहे है ठीक? इसके फिर दुबार S-S लिखेगा तो यह तो as it is आ जायागा a y की power 4 a की power 4 y की power 4 a square plus y square as it is आ जायागा इसके दुबार open होगे क्योंकि a square minus y square आ रहा है तो एक बार plus में और एक बार minus में ठीक है? और इसे के साथ मेरा यहाँ पर यह question complete होता है उमीद करता है शुरूण आपको question समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करने है ठीक है? मिलता लिए वीडियो में ओके बाबाबा थैंक्यू